मौसम विभाग ने पूर्वा नुमान किया है कि थोड़े देर में हजारी बाग और रांगर जिले में बारिश के असार है इस दोरान में गर्जन के साथ वर्जबाद की भी आशंका है जिले के कुछ भागों में 30-40 km प्रती घंटे की रफ्तार के हवाएं भी देखी जा सकती है मौसम विभाग ने यलो अलर्ट जारी कर लोगों को सावधान किया है रांची, गुमला, लातेहार और लोहरदगा जिले के कुछ भागों में अगले 1-3 घंटे में बारिश के असार है इस दोरान में गर्जन के साथ वर्जबाद की भी आशंका है जिले के कुछ भागों में 30-40 किलो मीटर प्रति घंटे की रफ्तार के हवाएं भी देखी जा सकती है मौसम विभाग ने यलो अलर्ट जारी कर लोगों को सावधान किया है किसानों से खास अपील की गई है कि वे तब तक खेतों में ना जाए जब तक मौसम समान ना हो जाए लोगों को बारिश से बचने के लिए पेड़ की नीचे खड़े ना होने की हिदायत और सुरच्छी स्तान पर शरन लेने की सला दी गई है जहारखन में मौनसून आने के संकेत मिलने लगे है दो से तीन दिनों में जहारखन में संथाल परगना के रास्ते मौनसून आ सकता है इसके बाद लोगों को भीशन गर्मी से रहात मिल सकती है मौसम केंदर ने पुर्वा नुमान किया है कि 20 जून से राज्जिक के कई हिस्सों में हवा और बारिश हो सकती है हवा की गती 40 से 50 किलोमिटर प्रति घंटे भी हो सकती है बारिश और हवा के कारण अधिक्तन तापमान में 3-4 डिग्री सेलसियस का गिरावट हो सकती है जिसके बाद मौसम सुहाना होने की उमीद है